वंदे मातरम युवा साथियों, विशेषकर ऐसे युवा साथी जो कोटा ओपन यूनिवर्सिटी यानी वर्धमान महावीर यूनिवर्सिटी से किसी भी तरह की जो डिग्री कर रहे हैं या डिप्लोमा कर रहे हैं, और उसमें भी जो महिलाएं, बालिकाएं या बहनें हैं, उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण अपडेट है कि उनकी जो भी फीस होगी उसका पुनर्भरण राज्य सरकार के द्वारा किया जाएगा। यानी उनका जो फीस है वो एक तरह से माफ़ हो जाएगी। किस तरीके से होगी, क्या आदेश है, पूरी जानकारी मैं आपको दूंगा। और कोटा वेबसाइट, यूनिवर्सिटी की जो भी वेबसाइट है, वहाँ पर ये आपको ये आदेश कहाँ मिलेगा। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि ये नोटिफिकेशन क्या है और पूरा जो राज्य सरकार का आदेश क्या है वो भी मैं आपको बताऊंगा। अब जैसे इसमें लिखा हुआ है कि vmou में महिला विद्यार्थियों को निःशुल्क शिक्षा। अब इसमें जैसे ये पूरा आदेश है, इसमें निदेशक क्षेत्रीय सेवा जो केंद्र है उनके साइन वगैरह भी है, और ये ये का ये आदेश वो इस माध्यमिक इसकी वर्धमान कोटा महावीर जो वेबसाइट है उसके ऊपर मैं आदेश आपको बता दूंगा। तो जैसे माननीय मुख्यमंत्री महोदय द्वारा बजट घोषणा 2022-23 के बिंदु संख्या 317.0.0 के तहत बालिका दूरस्थ शिक्षा योजना लागू की गई है, जिस प्रकार के अनुसार जिसके अनुसार वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय कोटा से स्नातक यानी कि जो ग्रेजुएशन है, पीजी यानी पोस्ट ग्रेजुएशन, स्नातकोत्तर डिप्लोमा और प्रमाण पत्र सर्टिफिकेट जो कार्यक्रम है उनमें प्रवेश लेने वाली छात्राओं को प्रवेश के समय वर्धमान महावीर कोटा विश्वविद्यालय कोटा के द्वारा निर्धारित शुल्क देना होगा। लेकिन यानी जब आप फीस एडमिशन लेंगे तब तो आपको फीस देनी पड़ेगी, लेकिन उसका पुनर्भरण रीइंबर्समेंट विद्यार्थी को एच टी ई पोर्टल यानी राजस्थान सरकार जो हायर एजुकेशन टेक्नोलॉजी जो डिपार्टमेंट का जो पोर्टल है उस पर डी ई टी की श्रेणी के तहत छात्रवृत्ति या शुल्क के लिए आवेदन करने पर राज्य सरकार द्वारा उसका रीइंबर्समेंट किया जाए, पुनर्भरण किया जाएगा। किस तरीके से क्या है, क्या योग्यता है, ये भी आगे बता दूंगा आपको पूरा डिटेल्स में। और इसमें लिखा हुआ कि कौन कौन इसके पात्र हैं, योग्यता क्या है। तो इस योजना का लाभ उठाने के लिए जो निर्धारित योग्यता निर्धारित की गई है वो इस प्रकार है कि किसी भी तरह की आयु की कोई सीमा नहीं है, यानी इसमें महिलाओं के लिए, बालिकाओं के लिए कोई सीमा नहीं है। किसी भी उम्र की जो महिला है वो इसमें पुनर्भरण के लिए आवेदन कर सकती है। इस योजना के लिए वही महिलाएं या बालिकाएं पात्र है जो राजस्थान की मूल निवासी है। सबसे महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट बात है कि राजस्थान की मूल निवासी होना जरूरी है और आपके पास उसका सर्टिफिकेट होना जरूरी है। और ये योजना केवल दूरस्थ शिक्षा के लिए यानी डिस्टेंस एजुकेशन यानी जो पत्राचार कोर्स आप जैसे कोटा से है या इग्नू से भी है तो उसमें भी ये है, उसका भी मैं आपको पूरा नोटिफिकेशन बता दूंगा। और यदि कोई महिला विद्यार्थी राज्य सरकार की अन्य योजना से छात्रवृत्ति ले रही है तो वे इसके लिए पात्र नहीं होगी। यानी ये सामान्य नियम है कि किसी भी समय में एक समय में एक ही प्रकार की छात्रवृत्ति का जो फायदा वो मिल सकता है। तो अगर पहले से ही किसी महिला को कोई छात्रवृत्ति इस कोर्स के दौरान मिल रही है तो उसको ये पुनर्भरण नहीं होगा। और इच्छुक और पात्र विद्यार्थी शीघ्र अपना आवेदन महावीर खुला विश्वविद्यालय कोटा के कार्यक्रम में आवेदन कर इस योजना का लाभ उठाए, जिसकी प्रवेश की अंतिम तारीख 11 नवंबर 2022 है। अब 11 नवंबर किसकी तारीख है वो भी मैं आपको बता दूंगा। और ऑनलाइन आवेदन करने का जो लिंक दिया हुआ है online dot V M U dot A C dot in जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है, एडमिशन है, और ये जैसे साइन है। अब इसको मैं एक तो आपकी कोटा की जो मेन वेबसाइट है इस पर भी जाकर बता दूँगा। जैसे यहाँ जो कोटा यूनिवर्सिटी की जो मेन वेबसाइट है इस पर आप देखेंगे तो यहाँ आपको जैसे एडमिशन का दिया हुआ है तो यहाँ से जैसे एडमिशन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ नीचे आना तो यहाँ एडमिशन का ऑप्शन दिया हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है। तो अब जैसे ग्यारह तारीख की दी हुई है, कौन सी तारीख है, तो जैसे ये ये एडमिशन का जो पेज खुल जाएगा, इसमें जैसे फ्रेश एडमिशन या जो भी सेकेंड ईयर थर्ड ईयर के एडमिशन है तो उनके लिए जैसे अप्लाई नाउ में फर्स्ट जो ईयर के लिए आप एग्जाम करना चाहते हैं या एमए के लिए प्रीवियस के लिए, तो इस तरह का जो पेज है ये आगे खुलेगा। अब थोड़ा सा नेटवर्क प्रॉब्लम के कारण थोड़ा सा समय ले रहा है, तो अब ये एक बार मैं आपको खुलेगा तब करके बताता हूँ। उससे पहले मैं आपको जैसे अभी ये थोड़ा नेटवर्क इसका इशू आ रहा है तो ये साइट नहीं खुल रही है, तो मैं एक दूसरा जो महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट आपको बता रहा हूँ, जो राज्य सरकार का जो लेटर था वो आपको बता देता हूँ कि वो क्या था और इसी संदर्भ में यानी कि जो फीस का जो पुनर्भरण था उसके संबंध में क्या था। तो अब जैसे ये साइट अभी इंटरनेट काम नहीं कर रहा तो मैं आपको ये इसके बारे में बता देता हूँ कि जैसे ये राज्य सरकार शिक्षा ग्रुप चार विभाग की नौ नौ दो हज़ार बाईस यानी कि नौ सितंबर का जो लेटर है इसमें लिखा हुआ है आयुक्त कॉलेज शिक्षा को कि माननीय मुख्यमंत्री महोदय की बजट घोषणा दो हज़ार बाईस तेईस की बिंदु संख्या तीन सौ सत्रह पॉइंट जीरो पॉइंट जीरो की क्रियान्वित हेतु बालिका दुरुस्त शिक्षा योजना लागू करने के लिए प्रशासनिक और वित्तीय स्वीकृति जारी करने बाबत। अब इसमें लिखा हुआ था कि महोदय उपरोक्त विषय अंतर्गत माननीय मुख्यमंत्री महोदय की बजट घोषणा वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस के लिए बिंदु संख्या तीन सौ सत्रह पॉइंट जीरो जीरो की क्रियान्वित हेतु बालिका दुरुस्त शिक्षा योजना लागू करने के लिए वित्त विभाग द्वारा उनकी आईडी संख्या जो आईडी दी हुई है छब्बीस आठ दो हज़ार बाईस द्वारा सहमति प्रदान की गई है, जिसकी प्रति संलग्न की गई है। और साथ ही वित्त विभाग द्वारा विभाग को योजना अंतर्गत बजट मद जो भी दिया हुआ है बाईस जीरो दो जीरो तीन एक सौ तीन जीरो दो zero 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 one one three में राशि है वो कुल एक हज़ार लाख और बजट मद जो भी दिया हुआ है बाईस जीरो दो जीरो तीन seven nine six zero one zero zero one three में चार सौ तिरासी लाख रुपए की राशि है वो इसमें आवंटित की गई है और अतिरिक्त बजट का भी प्रावधान इस पर किया गया और I F M S पे ये उपलब्ध करवा दी गई है। अब प्रकरण में से संबंधित विश्वविद्यालयों से वास्तविक लाभार्थियों का संपूर्ण विवरण, यानी कि जो भी कौन कौन से विश्वविद्यालय होंगे तो इसमें ओपन या जो दुरुस्त शिक्षा के वो है, विवरण पुनर्भरण की राशि आदि एकत्रित करने और योजना की क्रियान्वित हेतु एक पोर्टल के माध्यम से प्रस्ताव मंगवाकर राशि के पुनर्भरण के संबंध में आवश्यक कार्रवाई करने हेतु डॉक्टर राजकुमार राठी आचार्य प्रतिनियुक्ति आयुक्तालय कॉलेज शिक्षा जयपुर को स्टेट नोडल ऑफिसर नियुक्त किया जाता है। और आयुक्तालय द्वारा पुनर्भरण हेतु जो प्राविधिक राशि में से राशि किस्त जारी करने हेतु ऑनलाइन बजट प्रस्ताव यथा समय इस विभाग द्वारा प्रेषित किए जाएंगे और प्रस्ताव पर वित्त विभाग से सहमति प्राप्त कर राशि आयुक्तालय के पीढ़ी खाते में स्थानांतरित कर दी जाएगी। ये जो भी ये शासन सचिव है उनके आदेश है उच्च शिक्षा के। और अब उसके बाद में जो आगे इसमें लिखा हुआ है ये वित्त विभाग की टिप्पणी है कि इसके द्वारा जो बजट है वो सैंक्शन भी किया गया है। अब इससे और ज़्यादा महत्वपूर्ण बाद में एक और नोटिफिकेशन वो आपको बता देता हूँ जिसमें इसमें नियम दिए कौन कौन पात्र होंगे।
तो जैसे कि मैं आपको यहाँ बता रहा था, जो गाइडलाइंस दी हुई है किस तरीके से होगा, तो इसमें government of Rajasthan higher education और ये नौ नौ दो हज़ार बाईस का ये लेटर है, जिसमें guidelines for fee reimbursement under the distance education scheme for girls दो हज़ार बाईस, यानी जो डिस्टेंस एजुकेशन के संबंध में जो रीइंबर्समेंट यानी पुनर्भरण का जो भी गाइडलाइन क्या क्या होगी। तो पहले तो इंट्रोडक्शन है कि the long term benefits of the girl education can help a society to grow hospitality and lead to the true woman empowerment which can be far reaching impacts, यानी जो कि अगर बालिका शिक्षा को अगर बढ़ावा दिया जाता है तो समाज और देश के लिए हित में, और ये सारे इसके दिए हुए। अब जिसका सबसे इंपॉर्टेंट जो आपके काम की चीज़ है वो मैं आपको बताता हूँ कि इसका ऑब्जेक्टिव क्या है। कि the objective of the proposed scheme are, यानी क्या क्या ऑब्जेक्टिव है, to support education of the girls child in the UG PG diploma certificate courses under the ODL यानी open and distance learning by reimbursement fees, यानी गर्ल्स जो भी पीजी या यूजी यानी ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन या जो भी सर्टिफिकेट डिग्री वगैरह कर रही है उनकी फीस का पुनर्भरण करके उनकी सहायता करना, और to improve gross enrolment ratio यानी कि जो ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो नामांकन यानी बालिका नामांकन या महिला नामांकन जैसे कि स्कूल शिक्षा में उसकी तरह से हायर एजुकेशन में भी उनके नामांकन को यानी उनकी संख्या को बढ़ाना इसका उद्देश्य है। As well as the ratio of the female and the male proportion representation in the higher education, that is gender parity index यानी जीपीआई का जो इंडेक्स है उसको बढ़ाना, यानी कि जितने पुरुष उच्च शिक्षा में भाग लेते हैं उतने महिलाओं की भागीदारी नहीं है, तो उसको बढ़ाना इसका एक उद्देश्य है, ऑब्जेक्टिव है। अब टारगेट ग्रुप कौन सा होगा, तो कौन कौन मतलब इसके पात्र होंगे या टारगेट ग्रुप कौन सा होगा, किसको इसमें फायदा मिलेगा, तो गर्ल्स स्टूडेंट ऑफ राजस्थान, यानी कि गर्ल्स स्टूडेंट और राजस्थान, यानी इसमें जैसे वो नोटिफिकेशन था उसमें भी लिखा हुआ था कि राजस्थान की जो मूल निवासी होगी उन्हीं को फायदा मिलेगा। Who are admitted in the courses under the distance education mode in the state funded university या state government institutes including IGNOU, यानी कौन कौन पात्र होंगे, तो ऐसी गर्ल्स जो राजस्थान की मूल निवासी है और जो एडमिटेड हैं जिसमें कोर्स में अपनी जो भी इनरोलमेंट किया हुआ है, किसमें, डिस्टेंस एजुकेशन यानी कि दूरस्थ शिक्षा में, जिसमें इग्नू भी शामिल है, यानी इंदिरा गांधी जो नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी है वो भी है, और राज्य सरकार के द्वारा जितनी भी फंडेड यूनिवर्सिटी है उन सब में शामिल है, तो जिसमें कोटा भी इसमें शामिल है, और state funded university of Rajasthan included under the section two five one जो भी सेक्शन दिए हुए हैं यूजीसी एक्ट और IGNOU are only allowed in the scheme, यानी ऐसी संस्था है जो राजस्थान की यूनिवर्सिटी जो के जो सेक्शन दिया हुआ है उसमें जो शामिल है वो इसमें शामिल है। कहने का मतलब कि कोटा और इग्नू ये दोनों उसमें शामिल है। अब एलिजिबिलिटी क्या होगी, यानी कौन कौन पात्र होंगे, योग्यता क्या होगी, तो नो एज लिमिट, यानी कि एज लिमिट कोई नहीं है। जैसे हिंदी में नोटिफिकेशन मैंने बताया उसमें भी लिखा हुआ है कि इसकी कोई आयु सीमा नहीं होगी। दूसरा, the scheme is application applicable to the girl candidates, यानी उन गर्ल्स कैंडिडेट के लिए एप्लीकेबल होगी who is resident of Rajasthan, जो कि राजस्थान की मूल निवासी है, as and has taken admission in the distance education mode in the UG, यानी उस और राजस्थान की मूल निवासी हो और जिसने एडमिशन लिया हो किसमें लिया हो, डिस्टेंस एजुकेशन में, यानी दूरस्थ शिक्षा में, जिसमें यूजी यानी कि B A B S C B com या पीजी यानी जैसे M A M S C M com वगैरह, या डिप्लोमा कोर्स में या सर्टिफिकेट कोर्स जो भी इनके द्वारा कोटा ओपन यूनिवर्सिटी के द्वारा या इग्नू के द्वारा जो भी इनके द्वारा चलाए जाते हैं उनमें extra in any state funded university, यानी जो भी ऐसी कोई यूनिवर्सिटी जो स्टेट फंडेड हो और दूरस्थ शिक्षा को चलाती हो उसमें, और state government institute including IGNOU, यानी जिसमें इग्नू को भी शामिल किया गया क्योंकि इग्नू है पूरे भारत सरकार का है, इसको भी इसमें शामिल किया क्योंकि ये डिस्टेंस एजुकेशन में है। और preference will be given under the in the order of PG, UG, diploma and certificate courses, यानी सबसे पहले पीजी को वरीयता दी जाएगी, उसके बाद में यूजी को, उसके बाद में diploma certificate course को, इस तरीके से इसमें प्रेफरेंस दी जाएगी। और only distance education mode is covered under the scheme, यानी जो डिस्टेंस एजुकेशन वाले ही उसमें पात्र होंगे, यानी कि जो रेगुलर एडमिशन वाले हैं वो पात्र नहीं होंगे, जो दूरस्थ शिक्षा से यानी कि पत्राचार से जो भी कोर्स कर रहे हैं उनके लिए ये महत्वपूर्ण सूचना है या वो इसके पात्र हैं। अब इसमें और लिखा हुआ है कि the candidates who is waiting for the availing for the for other fee in reimbursement in the state government schemes during the same tenure is not eligible for this scheme, यानी कि ऐसे कैंडिडेट जो कि किसी अन्य योजना में राज्य सरकार की उसमें अगर छात्रवृत्ति पा रहे हैं तो उसी टेन्योर के उसी दौरान में पा रहे हैं तो फिर वो सेम टेन्योर में नहीं उसी वर्ष में जिसमें आप किसी अन्य जो छात्रवृत्ति को अगर प्राप्त कर रहे हैं तो फिर आपको छात्रवृत्ति प्राप्त नहीं होगी, यानी कि एक समय में एक ही छात्रवृत्ति प्राप्त होगी। लेकिन इसमें लिखा हुआ but these students will get reimbursement reimbursement of the distance mode of existing uh, scholarship, existing scholarship and distance education scheme for girls 2022. In addition, prize in or incentive in scholarship holders will also not be excluded. यानी कि अगर मान लो किसी को प्राइज के रूप में स्कॉलरशिप मिल रही है या इंसेंटिव के रूप में मिल रही है तो वो भी इसमें पात्र होंगे। इसके अलावा जो दूसरी किसी भी तरह की जो छात्रवृत्ति राज्य सरकार द्वारा दी जा रही है तो वो अगर आपको मिल रही है तो फिर आप इसमें पात्र नहीं होंगे। लेकिन जो प्राइज के रूप में या इंसेंटिव के रूप में अगर छात्रवृत्ति कोई है तो वो इसमें शामिल है, वो फॉर्म भर सकते हैं। दूसरा महत्वपूर्ण पॉइंट है the candidate who is eligible for distance education course in the post matric और other schemes of the social justice department, यानी सामाजिक न्याय अधिकार विभाग के जो भी राजस्थान सरकार की है उसमें अगर कोई डिस्टेंस एजुकेशन में अगर पोस्ट मैट्रिक या अदर जो स्कीम में भाग ले रहे हैं, Rajasthan will get free reimbursement from the existing process of the fee reimbursement under the social justice, यानी सामाजिक न्याय अधिकार विभाग के संबंध में उनके किसी भी स्कीम के तहत अगर आप अपनी जो भी छूट है या अपनी जो फीस है उनका पुनर्भरण प्राप्त कर रहे हैं तो आपको उसी तरीके से करनी होगी। इस तरीके से मैं, मैं आपको अप्लाई नहीं करना, यानी एक समय में एक ही तरह की जो भी पुनर्भरण या जो भी छात्रवृत्ति का है वो लाभ आपको मिलेगा। और the candidate will not be not candidate will not get fee reimbursement from the S G portal under the category D E L H E, यानी इस कैटेगरी में अगर आवेदन करेंगे तो फिर आपको जो सोशल जस्टिस विभाग की तरफ से छात्रवृत्ति वो नहीं मिलेगी, और अगर उसमें आप आवेदन कर रहे हैं उसमें पात्र हैं तो फिर इसमें नहीं करेगी, यानी एक समय में एक ही छात्रवृत्ति मिलेगी। The girls who are outstanding in the studies will get incentive और प्राइज। और जो गर्ल्स आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस करेंगे, यानी बहुत अच्छा उनका अगर स्कोर रहेगा या अकेडमिक जो भी करियर रहेगा, तो उनको अलग से प्राइज वगैरह भी दिया जाएगा। अब nature of assistant available under the scheme, यानी किस तरीके से ये होगा, तो fee reimbursement for UG PG diploma certificate courses under the distance education mode for full duration of a course, यानी कोर्स के पूरे ड्यूरेशन के लिए होगा। जैसे बीए है तो तीन साल के लिए होगा, अगर एमए है तो दो साल का जो कोर्स है तो पूरे दो साल के लिए फीस का रिइम्बर्समेंट होगा। और no other additional grant will be payable, यानी जो फीस है वही आपको दी जाएगी। इसके अलावा दूसरे जो ग्रांट वगैरह या अगर कोई है तो वो आपको नहीं मिलेंगे, आपका सिर्फ फीस का जो है वो पुनर्भरण होगा। अब इसमें प्रोसीजर फॉर अप्लाइंग कैसे है, यानी कि procedure for applying and selection procedure under the scheme, यानी किस तरीके से आपका चयन होगा या किस तरीके से आप अप्लाई कर सकते हैं। तो application will be invited once in a year, यानी साल में एक बार एप्लीकेशन इन्वाइट की जाएगी on the distance education scheme for girls 2022 इस के तहत on the portal of the department government of Rajasthan under the category distance education higher education, यानी डी ई एच ई। इस तरीके से एक नया जो पोर्टल बनाया जाएगा जिसमें साल में एक बार इसके लिए आवेदन आमंत्रित किए जाएंगे। और short notification will be also uploaded in the H T website, यानी एच टी जो वेबसाइट है उसके ऊपर हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट की जो वेबसाइट है कॉलेज शिक्षा की, उसके ऊपर एक नोटिफिकेशन भी जारी किया जाएगा कि जो भी इसमें पुनर्भरण के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। The incomplete application will be summarily rejected after the due consideration, यानी अगर आवेदन अधूरा है तो वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो आवेदन जो भी आप भरें पूरा भरें, पूरी डिटेल वगैरह भरें। और the host university institute where the candidate is studying, यानी उस विश्वविद्यालय संस्था में जहाँ जो भी स्टूडेंट है वो अध्ययन कर रहा है, is required to verify the online application, यानी वो ऑनलाइन एप्लीकेशन को वेरीफाई करेगा कि वास्तव में जो बालिका या महिला अगर आवेदन कर रही है वो उस संस्था की स्टूडेंट है, वो उसको वेरीफाई करेंगे। और only verified online applications will be considered for fees reimbursement, यानी वेरीफाइड जो भी एप्लीकेशन होंगे वही आगे फीस के लिए पुनर्भरण के लिए पात्र होंगे। यानी कि जो भी आप किसी भी संस्था से, जैसे मान लो कोटा से कर रहे हैं, इग्नू से कर रहे हैं, तो आपकी जो भी संस्था है वो आपके जो एप्लीकेशन है उसको वेरीफाई करेगी, यानी आप जो भी एप्लीकेशन भरेंगे वो वहाँ फॉरवर्ड होगी और वहाँ से वेरीफाई होने के बाद ही राज्य सरकार की तरफ से आपकी फीस का जो पुनर्भरण होगा। और total seat under PG, UG और डिप्लोमा और certificates will be decided on the basis of the total fund available, यानी जितना फंड अवेलेबल होगा उसके अनुसार कितने कितने लोगों को ये फीस रीइंबर्समेंट का जो फायदा मिलेगा वो आगे तय हुआ। इसमें आगे और भी दिया हुआ है ड्यूरेशन ऑफ फीस रीइंबर्समेंट, यानी कितने समय तक मिलेगी। After selection the candidates fees will be reimbursed on the DBT mode, यानी कि डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर मोड, यानी सीधे खाते में कैंडिडेट के जमा होगा। On the mode on the annual basis of satisfactory academic performance of the student, यानी स्टूडेंट की अगर संतोषजनक अकादमिक परफॉर्मेंस उसकी रहती है, यानी कि अगर वो नियत समय पे पास हो जाता है और जो भी एग्जाम उसको क्वालिफाई कर लेता है तो उसको नियमित रूप से छात्रवृत्ति एक बार शुरू होने के बाद मिलती रहेगी। The fees reimbursement will be awarded from the date of joining of the course.
as certified by the university या इंस्टीट्यूट। यानी जिस दिन से आप इंस्टीट्यूट ज्वाइन करते हैं और वहाँ से अगर आपका इंस्टीट्यूट है वो उसको वेरीफाई कर देता है तो उसी तारीख से आपको रीइंबर्समेंट फीस वो हो जाएगा। अब इसके लिए क्या प्रोसेस होगा? The student has to apply online on the scholarship under the D H, यानी D distance education higher education इस के तहत, कैटेगरी के तहत एच टी पोर्टल है, उसके ऊपर जो दिया हुआ है उस पर आपको ये अप्लाई करना पड़ेगा और provide by the state government. और application received on the H T जो भी site will be send to concern university या इंस्टीट्यूट। यानी मैंने पहले ही बता दिया आपको कि आपको इस पोर्टल पे अप्लाई करना है और जैसे आप अप्लाई करेंगे वो आपकी जो भी संस्था है या जो भी इंस्टीट्यूट है, जो भी यूनिवर्सिटी है, जैसे आप कोटा के पर है तो कोटा के यूनिवर्सिटी के पास फॉर्म जाएगा, अगर इग्नू से भरा तो इग्नू के पास जाएगा और वहाँ से वो वेरीफाई करेंगे। Reimbursement by the done by the जो S T department. Initially the student will have to deposit the admission fees to get the admission in the university. यानी कि इसमें प्रोसेस ये होगा कि आपको जो भी निर्धारित फीस है, अब अगर आप जैसे बी ए फर्स्ट ईयर में एडमिशन ले रहे हैं तो आपको एक बार तो जो भी निर्धारित फीस है वो जमा करानी पड़ेगी। उसके बाद में जब भी एस टी पोर्टल पे आपको आवेदन, ऑनलाइन आवेदन है वो आपको आवेदन करना है, आपका एडमिशन वेरीफाई हो जाएगा, यूनिवर्सिटी के द्वारा उसका कंफर्म हो जाएगा, तब आपको फीस का पुनर्भरण होगा। आपकी फीस माफ़ नहीं होगी लेकिन आपकी फीस का पुनर्भरण होगा। नहीं जितना आपने जैसे पाँच हज़ार या चार हज़ार फीस आपने जमा की है वो फीस आपको पुनः वापस आपके खाते में डीबीटी के माध्यम से यानी डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के माध्यम से आपको खाते में जमा हो जाएगी। और after the completion of verification of documents, uh, he or she will be get uh, fees reimbursement of his or course as fees decided by the higher education department. Higher education department की तरफ से जो भी फीस है वो डिसाइड की जाएगी, वो उसके खाते में जमा हो जाएगी। कब जमा होगी? जब सबसे पहले जो भी एप्लीकेंट है उसको अपना जो एच टी पोर्टल पे उसको अपना फॉर्म अपलोड करना पड़ेगा, वो फॉर्म संबंधित संस्था या यूनिवर्सिटी के पास जाएगा, वहाँ से वो वेरीफाई करेंगे और तब आपकी जो फीस है वो डीबीटी के माध्यम से आपके खाते में जमा होगी। और decision on the reward renewal और reimbursement will be subject to the decision of the department of higher education. यानी इसके संबंध में हायर एजुकेशन है वो, वो डिसाइड करेगा क्या प्रोसेस करना है। और रिन्यूअल यानी रिन्यूअल कैसे होगा? The fee reimbursement will be renewed only for next year of the study on the receipt of renewal on the satisfactory academic performance. यानी जब आपकी परफॉर्मेंस अकादमिक जो परफॉर्मेंस अच्छी है, सेटिस्फैक्ट्री संतोषजनक है, यानी आप कोर्स को क्लियर कर लेते हैं, पास कर लेते हैं, तो आपका जो फीस है वो अगले साल के लिए भी रिन्यू हो जाएगी। The student failing to get promoted in the class next class और level would forfeit for the benefit of the scheme. यानी अगर आप फेल हो जाते हैं, आप किसी कोर्स में फर्स्ट ईयर के लिए अगर आपने आवेदन किया, फीस जमा हो गई, आपके पुनर्भरण हो गया, लेकिन आप उसी कक्षा में आप फेल हो जाते हैं तो अगले सेकंड ईयर के लिए आप पात्र नहीं होंगे। तो ये सेकेंड में मतलब सेटिस्फैक्ट्री एकेडमिक जो है वो होना चाहिए, यानी कि आप पास होना जरूरी है। The change in the course of study will not be permitted, और आप कोर्स को चेंज करना चाहते हैं बीच में तो वो संभव नहीं होगा। If the candidate changes the course of study, यानी जो अपना कोर्स चेंज कर देता है, the reimbursement will stand Forfeited from the date of the such change, यानी उस चेंज के बाद में आपकी जो फीस है वो आपको नहीं मिलेगी, यानी फॉरफिट हो जाएगी। अब मेन इंपॉर्टेंट है कि कितने सीट्स है, कितने लोगों को ये फीस मिलेगी। तो seats for reimbursement of fees, यानी कि पूरे राजस्थान के जो राजस्थान की मूल निवासी जो महिलाएं बालिकाएं हैं उनके लिए यूजी के लिए सोलह हज़ार सीटें हैं, यानी जो कोटा यूनिवर्सिटी से जो भी B A B A B com के जो भी बी एस सी या बी कॉम या बी ए तीनों साल के जो यूजी के कोर्स है, अंडर ग्रेजुएट के कोर्स है, उनके लिए सोलह हज़ार सीटें हैं, यानी सोलह हज़ार स्टूडेंट्स को, कैंडिडेट्स को ये फीस वापस मिलेगी। पीजी के लिए पाँच हज़ार तीन सौ है, डिप्लोमा सीट्स के लिए दस हज़ार है, पीजी डिप्लोमा के लिए तीन हज़ार है और सर्टिफिकेट कोर्स के लिए दो हज़ार। कुल मिलाकर के छत्तीस हज़ार तीन सौ जो टोटल सीट है, यानी छत्तीस हज़ार तीन सौ जो भी महिला कैंडिडेट्स हैं उनको इस फीस का फ़ायदा रिइम्बर्समेंट का मिलेगा। अब interpretation of the rules of the scheme, यानी कि जो स्कीम के जो रूल्स है उनमें अगर कोई भी समस्या है या कोई भी है तो वो हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट है, वो फाइनली अथॉरिटी है। अगर किसी तरह की कोई भी समस्या है या कोई भी उसमें कॉन्ट्रडिक्शन है तो उसके लिए ये हायर जो एजुकेशन डिपार्टमेंट है वो डिसाइड करेगा। और scheme will be implemented on monitor by the department of higher education of the Rajasthan government, यानी गवर्नमेंट ऑफ राजस्थान की जो हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट है, उच्च शिक्षा विभाग है, वो इस स्कीम को इंप्लीमेंट भी करेगा, मॉनिटर भी करेगा। और this bears approval from the finance department, इस इसकी आईडी दी हुई है, यानी ये जो आदेश है ये वित्त विभाग की तरफ से मान्य है, वैलिड है। अब मैं एक तो आपको बताता हूँ कि जैसे ग्यारह तारीख है, इसमें बताया था कि ग्यारह, जैसे इसमें मैंने आपको पहले बताया था कि यहाँ जैसे इसमें लिखा हुआ है कि आपको ग्यारह नवंबर लास्ट है, तो ग्यारह नवंबर का मतलब हो गया कि जैसे ये फ्रेश एडमिशन की जो डेट है, यहाँ से आप यहाँ जैसे एडमिशन में मैंने आपको बताया था, यहाँ से फ्रेश एडमिशन डेट अभी ग्यारह ग्यारह है, तो आप ग्यारह तारीख तक अप्लाई कर सकते हैं। अभी जैसे आठ नवंबर है तो ग्यारह नवंबर तक कर सकते हैं। उसी तरीके से अगर प्रमोट या सेकेंड ईयर है तो उनके लिए भी अभी ग्यारह तारीख है इसकी लास्ट डेट है, तो वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। और एक महत्वपूर्ण बात कि ये नोटिफिकेशन आपको कहाँ से मिलेगा, तो जैसे ये जो यूनिवर्सिटी का भी एक मेन पेज है, इसमें इंपॉर्टेंट एग्जाम नोटिस और अनाउंसमेंट्स जो पेज है, इसमें आप यहाँ देखेंगे तो vmou में महिला अभ्यर्थी विद्यार्थियों को निःशुल्क शिक्षा, अगर इस पर आप क्लिक करेंगे तो इस तरह का जो ये, ये पेज खुलेगा, ये जो इस तरह का, और इसमें एक पीडीएफ है, इस पीडीएफ को आप ऐसे ही डाउनलोड करेंगे तो ये पीडीएफ वही है जो मैंने आपको पहले बताई कि प्रिय विद्यार्थियों को आपको सूचित किया हुआ हो रहा है कि माननीय मुख्यमंत्री द्वारा की जो बजट घोषणा है तीन सौ सत्रह वाले, इसके अंतर्गत ये पूरा ये दिया। इसमें जो इसमें आदेश नहीं है क्योंकि इसमें जो साइन नहीं है, ये सीधे मैंने वेबसाइट से आपको बताया। और ये जो दूसरा जो मैंने आपको बताया था ये, ये है, ये भी इसमें क्षेत्रीय निदेशक सेवा केंद्र के वरिष्ठ जो है इसके साइन भी है। और ये कि ये पूरा ये वेब यूनिवर्सिटी की जो भी वेबसाइट है इसके उपलब्धि ऊपर भी ये उपलब्ध है। और इसमें यही दिया हुआ है कि पुनर्भरण होगा, पात्र है, आयु की कोई सीमा नहीं है, जो बालिका एम एल है वही पात्र जो राजस्थान की मूल निवासी है, दूरस्थ शिक्षा के लिए है, और अन्य कोई भी छात्रवृत्ति अगर ले रही है तो वो उनको एक ही समय में एक ही छात्रवृत्ति मिलेगी। तो ये पूरी जानकारी मैंने आपको बिल्कुल विस्तार से और ऑथेंटिक जानकारी आपको बता दी। कोटा जो विश्वविद्यालय उसकी साइट पे ये नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। और एडमिशन की डेट भी मैंने आपको बता दी, जैसे ये फर्स्ट ईयर का एडमिशन है, अगर सेकंड ईयर के एडमिशन के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो वो भी डेट मैंने यहाँ यहाँ जैसे शो हो रही है, ये जो डेट है यहाँ ये promotee second year third year अगर इसके भी है तो इसके भी ग्यारह ग्यारह तक है और फ्रेश एडमिशन की भी ग्यारह ग्यारह है। तो ये महत्वपूर्ण सूचना मैंने आपको दे दी। अब ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने जो भी साथी है, खास करके जो महिलाएं या बालिकाएँ हैं, वो शेयर करें और अधिक से अधिक इस योजना का फ़ायदा उठाएं। यानी आपकी जो भी फीस होगी वो राज्य सरकार द्वारा पुनर्भरण किया जाएगा, आपके खाते में जमा की जाएगी। उसका पूरा प्रोसेस क्या होगा वो मैं अगले वीडियो में जब भी ये प्रोसेस शुरू हो जाएगा एच टी की तरफ से मैं आपको बताने का प्रयास करूँगा। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।